नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विमल सिंह, Balaji Study Adda में आपका स्वागत है। SUPERTET और लेखपाल के लिए हिंदी और सामान्य ज्ञान के प्रश्नों की प्रैक्टिस करा रहे हैं। तो इससे पहले सेट नंबर तीन के अंतर्गत जीके जीएस के प्रश्न देखे थे, साइड में आई बटन में पिछला वाला वीडियो आपको मिल जाएगा। आज हम देखेंगे सेट नंबर चार और चार के अंतर्गत हिंदी के जो है वो पच्चीस प्रश्न देखेंगे। चलिए शुरू करते हैं प्रश्न नंबर एक से। सबसे पहला प्रश्न, रचना के आधार पर वाक्य के कितने भेद होते हैं? दो, तीन, चार या आठ? बताइए कौन सा जो है वो सही होगा। मैंने आपको बताए थे अर्थ के आधार पर आपके आठ होते हैं भेद, जिसमें आपके अलग-अलग सभी के नाम बताए थे इससे पहले। यहाँ पर रचना के आधार पर पूछा गया जाता है तो टोटल तीन होते हैं, आपका बी वाला ऑप्शन सही होगा। कौन-कौन से? एक होता है आपका सरल वाक्य, एक आपका होता है संयुक्त वाक्य और एक आपका होता है मिश्रित वाक्य। तीनों के बारे में भी मैंने आपको बताया था कैसे आप पहचान सकते हैं, तो ये आपको पता होना चाहिए, क्योंकि यहाँ से जब क्वेश्चन आता है तो इस पर बेस्ड सेंटेंस दिए होते हैं और आपको पहचानना होता है कि कौन सा यहाँ पर वाक्य है। दूसरा प्रश्न आपका कि तुंग का पर्यायवाची शब्द पूछा गया है, इनमें से क्या होता है? ये नहीं कहा गया कि नहीं, अधिकतर जगह नहीं लिखा रहता है, तब जरूर ध्यान दिया करिए। बताइए इनमें से कौन सा सही होगा। अगर केवल अर्थ की बात करें तो तुंग का मतलब होता है बहुत ऊंचा, पर यहाँ पर प्रश्न में अर्थ नहीं पूछा गया है, यहाँ पर पूछा गया है इसका पर्यायवाची, ऊंचा, पर्वत, प्रचंड या फिर मुख्य। बताइए कौन सा इनमें से सही होगा। तो आंसर की बात करते हैं, पर्यायवाची भी इसी संदर्भ में आ जाएगा, यानी कि ऊंचा ही यहाँ पर पर्यायवाची भी सही होगा, तुंग का पर्यायवाची ऊंचा। थर्ड प्रश्न, निम्नलिखित में से वी भाषा कौन सी है? हिंदी, संस्कृत, मैथिली या फिर अंग्रेजी? बताइए इन चारों में से कौन सा जो है वो सही होगा। वी भाषा आपसे जो है वो पूछा गया है। तो विभाषा में आपकी आते क्या हैं? तो हिंदी क्षेत्र की जो प्रमुख बोलियां हैं वो इसमें आती हैं। कौन कौन सी बोलियां? जैसे मैं आपसे कहूं कि ब्रज भाषा, तो ये आपका आ जाती है इसी में ही। अगर मैं आपसे कहूं अवधी, तो आपका ये भी इसी में आ जाती है। अगर मैं आपसे कहूं खड़ी बोली, तो ये भी आपका इसी में आ जाती है। और अगर आंसर की बात करते हैं तो आपका यहाँ पर मैथिली जो है वो सही होगा, जो कि वी भाषा जो है उसमें आएगी। साथ ही साथ आपका जो भोजपुरी है वो भी इसमें आ जाती है। अगला देखते हैं, जिसकी लाठी उसकी भैंस, इसका क्या है? मतलब ये है क्या, मुहावरा है कि लोकोक्ति? अब देखिए अर्थ ना पूछ करके प्रश्न को ही तो घुमा दिया गया है। लोकोक्ति या कहावत है या लोकोक्ति है, इस तरीके से चार ऑप्शन दे रखे हैं, मुहावरा, कहावत, लोकोक्ति या कहावत या फिर लोकोक्ति। तो जिसकी लाठी उसकी भैंस। आंसर की बात करते हैं तो आंसर की बात कर लेते हैं। आंसर आपका यहाँ पर लोकोक्ति जो है वो डी वाला ऑप्शन जो है वो सही होगा। अर्थ क्या होता है इसका? अर्थ आप कह सकते हैं कि जो शक्ति संपन्न आदमी होता है ना, वो अपना काम बना लेता है, जिसकी लाठी उसकी भैंस। पांचवा प्रश्न आपका, रमा प्लस ईस रमा रमेश, ये किस प्रकार की जो है वो संधि है? बताइए। गुण संधि, यण संधि, वृद्धि संधि या फिर अयादि संधि, कौन सा सही होगा? पहचान भी होती है, एक मात्रा ऊपर लगी है इससे आप पहचान सकते हैं, या फिर आ और ई मिलकर ए बना रहा है इससे आप पहचान सकते हैं। तो गुण संधि आपका ऑप्शन ए वाला ही जो है वो सही हो जाएगा।
ऑप्शन ए वाला। छठा प्रश्न देखते हैं कि इनमें से कौन सा विशेष से पद है? अनुरागी, अनादृत, अपमानित, अग्नि। बताइए इनमें से कौन सा जो है वो सही होगा। आपको बताना है कि इनमें से कौन सा जो है वो विशेष से पद है। आंसर की बात करते हैं तो विशेष होता क्या है? संज्ञा या सर्वनाम की जो विशेषता बताता है ना, उसे हम कहते हैं विशेष से। इनमें से आपको बताना है सही कौन सा होगा। तो ऑप्शन ए बी सी डी में से आंसर आपका अग्नि जो है यहाँ पर सही होगा। अग्नि जो है आपका विशेष पद है। और अगर आपसे ऐसे पूछा जाए कि अग्नि विशेषण इसका क्या होगा, तो आग्नेय होगा। पूछा भी जा चुका है किसी एग्जाम में, तो आग्नेय होता है। सातवां प्रश्न, बड़ा घर छोटा आदमी और नीला वस्त्र, इसमें विशेष पद आपसे पूछा गया है कौन सा होगा। बताइए इनमें से बड़ा घर छोटा आदमी और नीला वस्त्र, इसमें विशेष पद कौन सा जो है वो है? नीला छोटा, या फिर बड़ा छोटा, या फिर घर आदमी वस्त्र, या फिर छोटा नीला, कौन सा इनमें से सही होगा? तो मैंने बताया उस हिसाब से पहचानिए। तो इन चारों में से आपका घर, बड़ा घर में घर जो है ये आपका हो जाएगा, छोटा आदमी में आदमी और नीला वस्त्र में वस्त्र, ये सब आपके विशेष पद हैं। सी वाला आपका आंसर यहाँ पर सही होगा। आठवां प्रश्न देखते हैं कि विशेष शब्द आपसे पूछा गया है, रामलला, बुद्धिमती स्त्री, रमापति, सीताराम, कौन सा इनमें से सही होगा? तो आंसर की बात करते हैं, इसमें से विशेष शब्द कौन सा होगा? तो सीताराम होगा। सीताराम आपका क्यों होगा इस तरीके से समझिए ना, क्योंकि जो संज्ञा शब्द होते हैं उनकी आगे चल के विशेषता बताई जाती है ना जब पूरा आप सेंटेंस लिखते हैं। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो सीता भी, राम भी संज्ञा है, सब नाम है, और रामलला हो गया आपका, रमापति हो गया, ये सब बहुब्रीहि सामासिक शब्द में जो है वो आ जाते हैं और विशेषण के रूप में इनका यूज करते हैं हम, विशेष के रूप में नहीं करते हैं। बुद्धिमती स्त्री की बात करें तो इसमें भी विशेषण और विशेष का प्रयोग हुआ है, तो आपका केवल विशेष पूछा गया है ना, तो ये वाला भी ऑप्शन इसलिए कट जाएगा। नवा प्रश्न है, निम्नलिखित विशेष विशेषण युग्मों में एक गलत आपको जो है वो छांटना है। सर्वसुलभ, ताजी रोटी, कर्मनिष्ठ, भाव विहल, बताइए कौन सा इनमें से जो है वो सही होगा। गलत आपको विशेष और विशेषण में जो है वो छांटना है, यानी विशेषण का बाद में लिखा है तो उसी के अकॉर्डिंग हमको आंसर जो है वो देना है। तो आंसर की बात करते हैं, यहाँ पर सर्वसुलभ जो है वो सही होगा, क्योंकि यहाँ पर सर्वसुलभ जो है दोनों ही शब्द विशेषण पद है। तो यहाँ पर आपसे पूछा गया था विशेष और विशेषण का संदर्भ, और जो डॉक्टर बाहरी हैं उनका नाम आपने सुना हो, तो उन्होंने शब्दकोश जो है उसके अकॉर्डिंग कर्म, भाव और रोटी वो संज्ञा है जो है वो बताया है। तो कर्म, भाव और रोटी इसको संज्ञा बताया है, तो आपका ए वाला यहाँ बचा, ये अलग हो जाएगा। दसवां प्रश्न, परिमाणवाचक क्रिया विशेषण का वाक्य जो है वो इनमें से पूछा गया है।
वह बहुत थक गया है, या वह कब अभी अभी गया है, या फिर वह अंदर बैठा है, या वह अब भली भांति नाच लेता है। बताइए, छाटिए कौन सा सही होगा। परिमाण वाचक क्रिया विशेषण जो है, आंसर की बात करते हैं तो पहला वाला ही आपका ऑप्शन यहाँ पर वह बहुत थक गया है, ये जो है आपका जो है वो सही होगा। यहाँ पर जो बहुत वर्ड यूज हो रहा है ना, इससे आप पहचानेंगे बहुत शब्द जो है ये परिमाणवाचक क्रिया विशेषण में ही जो है आपका आता है। बाकी अगर देखें अभी अभी आया है, वह अंदर बैठा है, भली भांति नाच लेता है, इसमें आपका कोई भी परिमाणवाचक क्रिया विशेषण शब्द नहीं आ रहा है, तो पहला वाला ही यहाँ पर जो है वो सही होगा। अगला इनमें से कौन सा शब्द अरविंद का पर्यायवाची आपसे पूछा गया है, नहीं है। बताइए, मिलिंद, पंकज, जलज, अंबुज, कौन सा इनमें से सही होगा? आंसर की बात करते हैं तो अरविंद का पर्यायवाची, तो इन चारों में से अलग आपका क्लियर आपको दिख रहा है, मिलिंद आपका जो है अरविंद का पर्यायवाची नहीं है, बाकी पंकज भी होता है, अंबुज भी होता है, जलज भी होता है। मिलिंद किसका पर्यायवाची होता है? तो भौरा या भ्रमर आप कह सकते हैं, ये पर्यायवाची होता है मिलिंद का। तो आंसर पूछा गया था नहीं, इसलिए ए वाला सही होगा। बारह प्रश्न आपसे पूछा गया कि विलोम शब्द का कौन सा यहाँ पर युग्म जो है वो सही नहीं है, आपको बताना है। पाप पुण्य, सरल कठिन, दानव, मानव दानव या पवित्र मूर्ख। बताइए कौन सा विलोम शब्द का युग्म सही नहीं है। साथ ही साथ वीडियो पसंद आए लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा, सभी लोग वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करते रहिएगा। तो बताइए कौन सा यहाँ पर विलोम शब्द का युग्म नहीं है। चलिए आंसर की बात करते हैं तो पाप का विलोम पुण्य होता है, बिल्कुल सही है। सरल का कठिन बिल्कुल सही, मानव दानव सही है, पर पवित्र का विलोम मूर्ख बिल्कुल नहीं होता है, तो डी वाला यहाँ पर गलत है। तेरह प्रश्न आपसे पूछा गया है, आपको शुद्ध वाक्य यहाँ पर छांटना है। लड़की गाता है, लड़का गाता है, लड़कियां गाता है, लड़के गाता है, कौन सा यहाँ पर जो है वो शुद्ध है? तो बेहद ही आसान से आसानी से आप पहचान लेंगे। आंसर की बात करते हैं तो लड़का गाता है, यही आपका सही है, बाकी तो सब गलत लिखे हुए हैं। अगला इनमें से वाक्य का रचना के आधार पर भेद बताना है। जो मेहनत करता है उसे सफलता मिलती है, तो कौन सा आपका ये वाक्य का टाइप है? सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य, मिश्रित वाक्य और इनमें से कोई नहीं। जो मेहनत करता है उसे सफलता मिलती है। देख रहे हैं एक वाक्य प्रधान होता है इसमें और एक उस पर आश्रित होता है, और ये आपको देखने को मिलता है मिश्रित वाक्य में।
तो सी वाला आपका यहाँ पर सही होगा। संयुक्त में क्या होता है, यही चीज आपका और या अथवा ये जो होते हैं इनसे जुड़े रहते हैं। तो अगर सेंटेंस को आप अलग-अलग भी कर देंगे तब भी उसका मीनिंगफुल अर्थ निकलेगा। तो यहाँ पर आपका मिश्रित वाक्य है, सी वाला आपका सही होगा। अगला देखते हैं प्रश्न नंबर पंद्रह कि निम्नलिखित वाक्य में रेखांकित शब्द क्या है। नल बूंद बूंद टपक रहा है, तो बूंद बूंद आपसे पूछा गया है, विशेषण है, क्रिया विशेषण है, समुच्चय बोधक है, विस्मयादिबोधक है। बताइए इनमें से कौन सा सही होगा। नल बूंद बूंद टपक रहा है, इसमें आपको बताना है कि बूंद बूंद जो है वो क्या है। तो इसमें आंसर की बात करते हैं तो क्रिया की विशेषता बताई जा रही है, तो क्लियर आपको समझ में आ रहा है क्रिया विशेषण यहाँ पर जो है वो होगा। नल बूंद बूंद टपक रहा है, बूंद बूंद आपसे पूछा गया था। सोलह प्रश्न है, निम्नलिखित वाक्य जो है उनमें से कौन सा वाक्य शुद्ध है आपको बताना है। मेरी साइकिल सबसे तेज दौड़ती है, मित्रों को काट कर केक खिलाओ। <laughs> यहाँ पर तो एकदम मतलब अलग ही तरीके से बोल दिया गया, मित्रों को काट करके केक खिलाओ। घोड़ा सरपट दौड़ता जा रहा है, कार टूटकर टहनी पर गिर गई। तो कौन सा यहाँ पर जो है वो वाक्य शुद्ध होगा ये आपसे पूछा गया है। तो मित्रों वाला तो सबसे पहले काट दिया, यहाँ पर तो मित्रों को ही काटने की बात कर दी गई है। मित्रों को केक काट कर खिलाओ, इस तरीके से होना चाहिए था। घोड़ा सरपट दौड़ सर सरपट दौड़ता जा रहा है, ऐसा तो नहीं है। कार टूट कर टहनी पर गिर गई, कार नहीं टूटती है आपका, टहनी टूटती है, तो ये भी कट जाएगा। ए वाला आपका बचा यही सही है कि मेरी साइकिल सबसे तेज दौड़ती है, तो बस आपका ए वाला यहाँ पर सही होगा। सत्रह प्रश्न है, पेड़ से पत्ता गिरा वाक्य में कौन सा कारक, करण कारक, संबंध कारक, अपादान कारक, संप्रदान कारक। तो आप सभी जानते हैं जब चीजें अलग होती हैं तो आपका अपादान कारक की बात होती है, बस सी वाला ऑप्शन सही होगा। अठारह प्रश्न, माथा ठनकना मुहावरे का अर्थ भेद खोलना, शक होना, भय से घबराना, पराजित होना, कौन सा इनमें से जो है वो सही होगा। माथा ठनकना मुहावरे का क्या अर्थ होता है? आंसर की बात करते हैं इन चारों ऑप्शन में से, तो माथा ठनकना, तो आपका यहाँ पर शक होना ऑप्शन जो है बी वाला सही होगा। जैसे कोई चीज अचानक से होती है ना, जिसको हम कहते हैं कि हमें एक्सपेक्ट नहीं था इस चीज को लेकर, तो उसके लिए हम कहते हैं माथा ठनक गया, कि अचानक से शक हुआ, किसी अनिष्ट की शंका हुई, इस तरीके से, तो बी वाला सही होगा। उन्नीस प्रश्न, तद्भव शब्द आपको बताना है, आधा, कूप, विद्या, व्योम, बताइए कौन सा इनमें से सही होगा। तद्भव शब्द आपको जो है वो बताना है। तो आपका इन चारों में से जो भी आपका तद्भव होगा उसको तत्सम अगर आपको बताए तो आप आसानी से बता ले जाएंगे। तो आधा का तत्सम क्या होता है, अर्ध होता है, तो आसानी से आप कह सकते हैं कि जो आपका आधा है ये तद्भव है, तो इसीलिए इसका तत्सम अर्ध है, तो बस ए वाला यहाँ पर सही होगा। बीस प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक ब्रज भाषा की नहीं है? सूरसागर, विनय पत्रिका, रामचरितमानस, बिहारी सतसई। ब्रज भाषा की नहीं है ये यहाँ पर पूछा गया है।
आंसर की बात करते हैं इन चारों में से, तो बताइए इनमें से कौन सा पुस्तक कौन सी यहाँ पर ब्रजभाषा की नहीं है। इन चारों में से आपका रामचरितमानस सही होगा। रामचरितमानस ब्रज भाषा की नहीं है, अवधी भाषा की है। तो बस आपका यही ऑप्शन सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी वाला। अगला कह रहा है इनमें से कौन सा व्यंजन पार्श्विक है? झा, या, शा, ला, इस तरीके से आपको दे रखा है। तो बताइए इनमें से कौन सा व्यंजन जो है वो पार्श्विक व्यंजन में आता है। पार्श्विक व्यंजन जिन वर्णों के उच्चारण में पार्श्व से ध्वनि का आगमन होता है, जैसे का, खा, गा। पार्श्व होता क्या है? बगल वर्ड के लिए हम यूज करते हैं। उच्चारण जब करते हैं ना तो जीभ तालु को छुए, किंतु पार्श्व या बगल से वायु जो है वो निकल जाती है उच्चारण करते समय, उसको हम रखते हैं इसमें पार्श्विक व्यंजन में। तो ये आंसर कौन सा होगा? अच्छा, इस चीज को ध्यान दीजिएगा, मैंने जो बोला ना स्टार्टिंग में आ, का, खा, गा, घा, वो आपके पार्श्विक में आते नहीं है। मैंने कहने का मतलब ये है कि आप जब उनको बोल करके देखते हैं तो उनमें ये चीज नहीं होती है, पार्श्व ध्वनि का आगमन जो है वो नहीं होता है। आपको ये ध्यान रखना, जिन वर्णों के उच्चारण में पार्श्व ध्वनि का आगमन होता है तो उसमें आता कौन सा है, तो केवल आपका ला आता है, जो कि पार्श्विक व्यंजन में आता है। आंसर आपका ला वाला सही होगा, तो इसको केवल याद रखना है। बाकी मैंने आपको समझाने के लिए उसी में कंटिन्यू कर दिया था, तो हो सकता है आप ये समझे उसके एग्जाम्पल है, तो उसके एग्जाम्पल नहीं, केवल ला आपका होगा। बाईस, उनमें किस प्रकार का शब्द है? देशज, आगत, तद्भव, तत्सम। बताइए इनमें से कौन सा जो है वो सही होगा। उन्मेख जो है किस प्रकार का जो है वो शब्द है? इनमें से आंसर की बात करते हैं, उनमें एक आपका तद्भव शब्द है, सी वाला ऑप्शन यहाँ पर सही होगा। तो इस प्रश्न किस बोली में ने उपसर्ग परसर्ग लगाया जाता है? राजस्थानी, अवधी, ब्रजभाषा, खड़ी बोली। बताइए इनमें से कौन सा जो है वो सही होगा। ने परसर्ग जो है आपसे पूछा गया है किसमें लगाया जाता है, किस भाषा में? तो इन चारों में से कौन सी भाषा आपकी सही होगी? तो आपकी यहाँ पर खड़ी बोली जो है वो सही होगी। खड़ी बोली में जो है ने उपसर्ग का जो है यूज किया जाता है। और यहाँ पर अगर देखेंगे मैंने, तुमने, तूने, इस तरीके के शब्द जो है वो प्रचलित होते हैं। अवधि जो होता है इसमें अगर आप देखेंगे तो इसमें जवन, तवन, कवन, हमार, तोहका, इस तरीके के शब्द जो है वो प्रचलित होते हैं। राजस्थानी जो होती है इसमें आप देखेंगे तो ड़ा वर्ण जो होता है, ड़ा, इसकी आपको प्रधानता देखने को मिलती है। और इससे जो शब्द बनते हैं उसमें आप देखेंगे तो मारो और ठाढ़ा, इस तरीके के शब्द देखने को मिलते हैं। ड़ा आखिरी में आता है, तो ये सब आपको देखने को मिलते हैं, याद रखिएगा। और ब्रज जो है उसकी ऊपर हमने देखा भी था, इसमें गयो, खायो, भयो, इस तरीके के आते हैं। अगला देखते हैं सेकंड लास्ट कि भारतवर्ष के लिए हिंदी भाषा का नाम सबसे पहले किसने जो है वो सुझाया? राजा राममोहन राय, महात्मा गांधी, रविन्द्रनाथ ठाकुर, मदन मोहन मालवीय। बताइए कौन सा इनमें से सही होगा।
तो बताइए इनमें से कौन सा सही होगा? भारतवर्ष के लिए हिंदी भाषा का नाम सबसे पहले किसने सुझाया? आंसर की बात करते हैं तो राजा राम मोहन राय, ए वाला आपका ऑप्शन यहाँ पर सही होगा। अगला और इस वीडियो का लास्ट प्रश्न देखते हैं, उसके बाद एक प्रश्न हम आपसे भी पूछेंगे, जैसे कि सभी वीडियो में हम आपसे एक न एक प्रश्न पूछते हैं। तो 25 प्रश्न आपका है, देव जो महान है किस समास का उदाहरण है? तत्पुरुष, अव्ययीभाव, कर्मधारय या फिर बहुव्रीहि। बताइए कौन सा इनमें से सही होगा। साथ ही साथ चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करके जुड़ जाइएगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब भी अवश्य करते रहिएगा। और टेलीग्राम चैनल से जो भी ना जुड़े हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, सर्च कर कर भी Balaji Study Adda जुड़ सकते हैं। आंसर की बात करते हैं इन चारों में से, तो आपका, आपका आंसर यहाँ पर सी वाला जो है, यानी कि कर्मधारय समास जो है वो बिल्कुल सही होगा। देव है जो महान, मैंने आपको बताया ना वो समास जिसमें विशेषण और विशेष या उपमेय उपमान का जो संबंध है वो देखने को मिलता है, वो आपका इसमें आता है। तो सभी प्रश्न हुए हमारे समाप्त। अब एक प्रश्न आपके लिए भी, जैसे कि सभी वीडियो में हम आपसे एक ना एक प्रश्न पूछते हैं। तो ये है आपका इस वीडियो का प्रश्न, जिसका आंसर वीडियो के मेन कमेंट में टाइप करके आपको बताना है कि 86वें संविधान संशोधन द्वारा प्रस्तावित जो शिक्षा का अधिकार है वो किस वर्ष से लागू किया गया? 2002, 2004, 2008 या फिर 2010। इन चारों में से कौन सा सही होगा? अपना आंसर वीडियो के मेन कमेंट में टाइप करके बताइएगा। लाइव टाइमिंग दो है, दोपहर के 3 बजे और शाम के 8 बजे, तो लाइव आकर भी वीडियो आप देख सकते हैं, प्रश्नों की प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो आज को में इतना ही रखते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए प्रश्नों के साथ, नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।